हर लो इंजिनियर्स तो विडियो पर च्क्रीक करते हो जो और इसको कैसे हमने auto schedule किया था वो हमने पिछले वीडियो में already सीखे रखा है इस वीडियो में यह जो हमारे टास्क है यानि कि हमारे जो activities हैं इनके लिए क्या-क्या लगते हैं हम उसको सीखेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले समरीजिए यहां पर हमको जो हमारा footing concrete है इसके लिए हमको resources assign करना है तो इसके लिए क्या करेंगे यहां पर पर लेप साइड पर गैन चार्ट है उस एरो फे क्लिक करेंगे और यहां पर जो छीछ चाहम को hazel Wald को ऊसके बार यहां पर हमारे पास resources के लिखने उसका का टाइप है उसका क्या material है क्या inिश चिजह है ग्रूप स्टैंडर इट ओवरड जन्य चीजह क्या होती है इसको सीखते हैं वंब西्ए होते हैं ठीज के resources होते हैं पहला होता है work दुसरा होता है material तिसरा होता है Cost तो पहला category जो है वह work है work के अंदर क्या क्या आता है जो भी हमारे labor's होते है side engineers होते है supervisor होते है और जो भी हमारे machinery use होती है construction process में उन सब को हम work type में consider करते हैं में जो भी हमारे में इंगे को सब्सक्राइब करेंगे निए इंजिनर को और जो अर जो बैदर एक्षपेंसे लगते हैं इस वे किसमें डालेंगे हमारे कॉस्ट एडी-एडी में डालेंगे तो यहां पर हम क्या कर रहे थे हम भी फूटिंग कॉंक्रेट कर रहे थे तो यहां पर रिसोर्स नेम में फूटिंग कॉंक्रेट के लिए हमको क्या क्या लगेगा सबसे पहले यहां पर हमको लगेगा सेमेंट तो यहां पर सेमेंट तो यहां पर लग देंगे concrete mixer फिर यहां पर हमको कितने लेबर्स लगेंगे उसको समझते हैं तो देखिए था हमको यहां पर तीन लेबर्स लगेंगे एक जो हमारा सेंड करी करेगा और एक घृट करेगा और एक दिस्ते लगएगा हमको जो हमारे कॉंक्रिट के पास खड़ा रहेगा मिक्सर के अंदर पाइड डालने के लिए और उसको फ्रोपर्ली मिक्स करने के लिए फिर हमको दो और labor लगेंगे समझ लीजिए जो अमारा जो भी लिपस्ति पांच हो गया तो हमको क्या लगीग का में वाटर टालनी के लिए यह पर यहां पर लिए हैं भीस्ति हमको क्या लगेगा js puedo book मैं टालने के लिए तो यहां पर लिए सु shallow तो यहां पे site supervisor लग देंगे फिर यहां पे जो हमारा concrete mix prepared हो रहा है वह properly हो रहा है या नहीं और सारे specifications फालो हो रहे हैं या नहीं उसको चेक करने के लिए यहां पर हमको site engineer लगेगा तो यहां पर लिख देंगे site engineer फिर यहां पर cement के है हमारा material है तो यहां पर work में click करेंगे और यहां से पर हैं चुछ करेंगे और यहां से मटियर को चुछ करेंगे फिर सब क्या हूंगे हमारे वक में आएंगी फिर यहां पर इनिशाउस रए यानि कि इसका शॉर्ट फूम आप यहां रखना चाहिए आप वह रह सकते हैं तो अभी हमने सीमें के लिए सी रख रहा है सैंड के लिए एस स्टेल के लिए यहां पर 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 करेंगे और यहां पर यहां पर कॉंक क्लिक कर देते हैं फिर यहां पर लेबर एल से बिस्ती भी है साइड सुपरवाइजर में यहां पर सुप लिख देता हूं मैं तो यहां पर सुप लिख देंगे और यहां पर क्लिक कर देंगे यहां पर साइड इंजिनियर में आप से लिख सकते हैं तो यहां पर मिले देता विस्ति, शुपरवाइजर, इंजिनर्स हमको लग रहे हमको यहां पर वो इसको इंपुड करना है और यहां पर हम दिखेंगे यहां पर जो हमने मट्रियल डिफाइन किया है उसके अंदर यहां पर मैक्स यूनित में कुछ भी चीज़े इंपुड नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसको हम क्या मंगाते हैं क्या मंगाते हैं उसकी हम यहां पर मैक्स यूनित हम कितना मंगाएंगे यहां पर हमको इसके यूनित लिखना है अब यूनित लिखना है अब यूनित लिखना है इस ग्रूप के कॉलम में अंदर हमको इस सब की यूनित लिखना है तो यहां यहां पर हमारे एग्रिगेट भी हम किसमें मंगाते हैं कुबिक फिट में मंगाते हैं तो यहां पर किसमें मंगाते हैं फिर यहां पर हमान जो स्टील है वह किसमें मंगाते हैं केजी में या फिर टन में तो यहां पर केजी लिग देंगे फिर यहां पर कॉंक्रेट मिकसर में आपने keyboard में 5 और enter कर देंगे फिर यहां पर हमको भीस्ती एक ही लग रहा था तो यहां पर one unit देंगे site engineer भी हमको एक ही लग रहा था और supervisor भी हमको एक ही लग रहा था अगर यह जो हमाई सारी max unit से अगर आपका यहां पर percentage बात है तो उसको आपको change करना पड़ेगा करने के लिए यहां पर file का option देख रहा आपको डॉप left में उसमें क्लिक करेंगे और यहां पर बॉटम में option का option है उसमें जाएंगे फिर यहां पर जाएंगे हम हमारे चैडीज में जाने के यहां पних यहां पर देखिए Max क्या रखता है फोडेकर से उसे को यहां पर फारव करना है अब यहां पर देखेंगे दिखाएकान या फिर anarch और करनसी में दिखाएगा तो उसको चेंज करने के लिए फिर से फाइल में जाएंगे और यहां पर बॉटम में ऑप्शन में जाएंगे फिर यहां पर डिस्प्ले में जाएंगे फिर डिस्प्ले में यहां पर देखें करनसी करनसी में यहां पर हमको क्या सब्सक्राइब करन इंपूड करना है अभी मैं यहां पे स्टेंडर्ड वैल्यूस ले ले रहा हूं पिर यहां पे जो हमारा सेंड होता है उसका एक क्यूब्ट का रेट होता है 17 तो यहां पर मिले दूँगा 17 फिर यहां पर एग्रीगेट के लिए हमको 22 रूपीज लगता है एक क्यूब्ट के फिर यहां पर स्टेल के लिए हमको लगता है 40 रूपीज पर केजी फिर यहां पर हमको कॉंक्रीट मिक्सर मिलता है 500 पर डे के साब से तो यहां पर लिखेंगे 500 और इसको यहां पर लिखेंगे और यहां पर देंगे और एंटर कर देंगे फिर यहां पर लेबर के लिए हमक को रेट मिलता है 400 पर डे तो यहां पर लिखेंगे 400 पर डे फिर यहां पर हमारे साइड इंजिनियर के लिए हमको रेट मिलता है 500 पर डे तो यहां पर लिखेंगे 500 पर डे और एंटर कर देंगे यहां पर हमने सब और यह पिमेट करना पड़ेगा हमारे रिसोड़ हे यहां पर सीब्सक्रेशन चलिक करेंगे हरा इंसाइंक हो और यहां फिनूर्थ छ film और यहां पर लिख दिंकडंग मैं तो यहां पर हमने कितने लिए हैं तो इसके साफ से यहां पर हम तू मैंसन करेंगे और यहां पर जो मैंसन का रिट होता है वह होता है तो यहां पर लिख देंगे से असव को क्या को हम डिख द करेंगे तो बर्ली क्लिक करेंगे और यहां से जो बहुम गडिया करेंगे यहाँ पर नीचे क्लिक करके यहां पर एग्रिक्ट कळिक किया फिसे कलिक करके हैं हमने स्टिल किया हमने नीचे को कर देते हैं फिर नीचे क्लिक करके हम हम मह最近 को सब्सक्राइब कर दीर तो यहां है उसकी यूशने हैं उसको भी हमको यह Ihnen करदेगा और यहां हमें आ हैं पे योपार्व आसुषेएं करते कि मुनत कराइब तो यहां पी घीद तो यहां पर आ अर्धाप रहे लिए ह одноनों कोई चिलिक कर देंगे कर देंगे फिर यहां पर लें को ह्योस कर रहा है एक च्युसा कर देंगे तो यहां पर हमको GAN chart में भी वह प्रॉपरली शो होने लगेगा फिर यहां पर जो हमारा footing concrete था इसके पर हम फिर से double click करेंगे फिर यहां पर देख सकते हैं यहां पर जो years है इसमें हम क्या लिखेंगे जितने भी number of cement bags लगने वाले हमारे footing concrete में जो कि हमने यहां पर हमारे estimation के course में कैसे निकालते हैं उसको already रखा है यारी कि footing concrete लिए जितना भी आपका quantity आता है आपके cement bags का आपको यहां पर उसको input करना है जितने भी aggregates की quantity आती है आपको उसको input करना है और यहां लल्ली जैसे कि आपके sand asd लें इनकी quantity के आती है आपको यहां पर उसको input करना है तो समझे यहां पर हमारा cement of bags आता है 25 तो यहां पर लिख देंगे 25 फिर यहां पर हमारा aggregates है जो उसकी quantity समझे लिए यहां पर आता है 35 क्यूबिक फिट क्यूंकि हमने यहां पर जो cost लिखा है यानि के rate लिखा है वह लिखा है क्यूबिक फिट के साबसे लिए यहां पर जाब हम इसको units input करेंगे तो हम क्यूबिक फिट में फिर यहां पर देखिए double footing concrete पर double click करूँगा तो यहां पर हमारा कितने units थे उसके हिसाब से यहां पर हमारा cost क्यूबिक हो गया और जैसे कि यहां पर देख सकते हैं यहां पर हमारे लेबल दिष्टी लगे थे वह हमारे फूटिंग का उसके सब्सक्राइब हमारे तोटल कॉस्ट क्याएट हो गया automatically यहां कि यहां पर पूरे पूरे कास्ट वैलोशन ऑटो मेटिक हो गया हमारे यहां पे करेंगे फिर से वाफ्रेन पर दिशंवर्याट्ट करेंगे तो फिर उसके बास जितना टोटल कॉस्ट आने वाले वीडियो में जिसमें कि हम पूरे ये complete project को start to end solve करेंगे हमारे Microsoft project के अंदर इसके अंदर हम सारे resources, tasks, activities सब को लिखेंगे detail में तो इस वीडियो में हमने सिफ सिखा यहां पर हमारे resources क्या होते हैं और उसको कैसे आफैंड करते हैं हमारे project के अंदर तो इस वीडियो में इतना ही लते हैं अगले वीडियो में जै हिंद थैंक्स वर वाचिंग माई वीडियो कि लर्निंग कि प्रैक्टिसिंग